हेलो गाइज़ आज हम दिखा रहे हैं अपने आम के पेड़ और यहाँ देखिए कितना अच्छा आम आया हुआ है। आम के मोजर बहुत ही ज़्यादा आए हुए हैं यहाँ पे इस बार। ये देखिए, ये बगीचा है यहाँ पे पूरा लंबा, ये देखिए लाइन से ही। तो इस बार आम की फ़सल बहुत सही है, वो सामने देखिए दो पेड़ है हमारे। ये देखिए, ये छोटा सा पेड़ है, देखिए कितना ज़्यादा इसमें मोजर आया हुआ है। इस पेड़ में देखिए, ये है आम्रपाली आम का ये जो पेड़ है और ये देखिए कितना ज़्यादा इसमें, और ये है मालदह आम। तो ये देखिए कितना ज़्यादा, ये सामने भी बहुत ही अच्छा आम है। ये सारे कलम के वो हैं और ये कुछ प्लांटेशन हमने किया हुआ अभी। तो मालदह आम का पेड़ है, कितना शानदार इसमें आया। एक पहला आम ये मालदह का, ये दूसरा मालदह आम, देसी मालदह, सफ़ेद मालदह है ये। और ये एक और कोई पेड़ है, लेकिन ये भी बहुत ही अच्छा होता है। तो ये देखिए इस बार जो है, इस बार आम का फसल बहुत ही ज़बरदस्त है। और सामने हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए सरसों। और सरसों के का जो फसल है वो भी लगभग तैयार हो चुका है, पकने, पकेगा अब थोड़े दिनों में। और ये सामने गेहूं का फसल, तो ये भी बहुत ही बेहतरीन इस बार। मौसम आज थोड़ा बारिश का मौसम है, 19 मार्च। अभी आपको और सरसों दिखाएंगे हम। ये देखिए, ये लेकिन ये थोड़ा गैपिंग है इसमें। ये देखिए, ये देखिए दो बच्चे यहाँ खेल रहे हैं गांव के। और ये देखिए,
ये मानव महानुभाव है।
ये सरसों पूरा पक चुका है। ये देखिए, ये सेल्फी लिया जा रहा है खेतों में।
सेल्फी नहीं है ब्लॉग शूट हो रहा है ध्यान
अच्छा, ये भी ब्लॉग शूट कर रहे हैं ये लड़के भी, दो लड़के हैं ये, गांव के खेत घूमने आए हैं। ये बहुत, ये रहते हैं बाहर रहते हैं ये, तो बिहार पहली बार आए हैं ये। ये देखिए, आज तक ये लोग खेत वगैरह नहीं देखे हैं, तो देखिए ये आके शूटिंग वगैरह कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये सब सरसों का, ये देखिए कितना अच्छा ये फसल इस बार पूरा ये सरसों भी देखिए इतना ज़्यादा इसमें
Fully enjoy for village.
इसमें आया हुआ है। ये जो सरसों का जो फसल इतना अच्छा हुआ है कि पूरा ये गिर चुका है। ये देखिए, देखिए पूरा सरसों के खेत यहाँ से लंबा ये जो था, ये ये लगभग पक चुका है। ये थोड़ा ग्रीन है अभी। ये देखिए वहाँ जो हमारा खेत है वहाँ पे जो सामने, ये देखिए वो भी सरसों का वो बेहतरीन है। और फिर से ये जो गेहूं का जो गेहूं की फसल इस बार बहुत ही अच्छी है, फ़िलहाल अच्छी है। और बारिश अभी ना हो तो वो अच्छा होगा, क्योंकि अभी जो आम का है उस आम का फसल है उसको नुकसान होगा।
और गेहूँ के लिए भी काफ़ी नुकसान होगा अगर अभी बारिश होती है तो। लेकिन जो वेदर फोरकास्ट है, वो आने वाले एक दो दिनों में बारिश का जो अनुमान है वो दिखाता हुआ नज़र आ रहा है। तो अब देखना यह होगा कि दिनों में। ये कितना अच्छा ये सब हुआ है। तो अभी हम अपने गांव के पूरे खेतों को एक्सप्लोर कर रहे हैं, ये देखिए। और चारों बग, चारों तरफ ही हरियाली यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको। और ये देखिए, जहाँ दूर दूर तक ये जो आम के पेड़, सरसों के खेत और जो गेहूं है वो।
मच्छर की झांट।
ये देखिए, जो आम के एक और बगीचे में हम आ चुके हैं और ये देखिए आम कितना अच्छा आया हुआ है, आम का मोजर। ये देखिए, ये पेड़ देखिए कितना ज़्यादा इसमें मोजर आया हुआ है। छोटा सा पेड़ है ये। और ये सामने एक घर दिखता हुआ यहाँ पे खेतों के बीच में। और ये जो बच्चे हैं वो खेतों में जो शौच करने के लिए जाते हैं, ये देखिए जो मोदी जी का शौचालय वाला योजना है, उस स्कीम को कहीं ना कहीं ये लोग फेल कर देंगे। और ये सामने खेत, ये सामने ये देखिए आम के बाग में हम आए हुए हैं और कितना ज़्यादा आम का जो ये है, अब तो बाग का जो डायमीटर है वो काफ़ी कम हो गया है, लेकिन आम भरपूर आए हैं इस बार। और मौसम अगर साथ दे अगर 20 दिन तो इस बार आम की फसल पैदावार बहुत अच्छी होने वाली है। और ये बार, और ये चारों तरफ यहाँ पे गेहूं के खेत और वहाँ तक ये जो एंड दिख रहा है ना नहर का बांध, वहाँ तक हमारा खेत है, वहाँ भी है। तो हर क्षेत्र में फैला हुआ है, कुछ कुछ हिस्सा सभी जगह है सड़क। और ये देखिए,
बागा ला पानी नहीं आई यार की।
ये देखिए बारिश आने का संभावना बनता हुआ अभी। तो हम आ चुके अपने बगीचे में। और पहले ये बगीचा हुआ करता था, बहुत सारे पेड़ थे, लगभग आठ दस पेड़ तो अब टाइम के साथ ख़त्म हो गए। और इस पेड़ की हाइट देखिए कितनी ज़्यादा है। और ये देखिए आम कितना ज़्यादा इस पर आया हुआ है, आम का मोजर। तो और ये सामने देखिए, ये बागीचे में भी देखिए, और ये यहाँ भी देखिए, पेड़ के पत्तियों से ज़्यादा इस पे मोजर दिख रहा है। ये सामने जो वो, ये जो पेड़ दिख रहा है आपको, और ये सामने एक और पेड़ है, ये देखिए इसका मोजर तो गजब का इसमें आया हुआ है। ये मीठा आम है, काफ़ी बहुत ही अच्छा आम होता है ये सामने जो ये दिख रहा है। और लेकिन लगभग सभी पेड़ों में जो ये है आया हुआ है यहाँ पे। तो thanks for watching my blog, और इसी के साथ हम इस ब्लॉग।